जानकुमार सानू के मम्मी का ये कहना है कि जानकुमार सानू ने जान पूछ करके मराथी भाषा का अपमान नहीं किया है वो तकलीप और तनाव से गुजर रहे हैं आए चांदते हैं खबर डीटेल में पर उससे पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं हुशल काचवान और आप देख रहे हैं मूवी जड़ा दोस्तों मैं आपको ये बता दू कि जानकुमार सानू जो है उन्होंने जो निकी तमबोली और राहुल वजदे से कहा कि मुझे भाषा से चिड़ है हाला कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा अब मैं आपको बता दू उनकी जो मम्मी है मा अपने बेटे को बहुत अच्छे से जानती तो होगी ही तो इसलिए वो कहती है कि नेपटिजम किड ये जो कमेंट पास हुआ जानकुमार सानू के बारे में उस पर से वो टेंशन में हैं तनाव में हैं और इसलिए उन्होंने ये चीज़ कही है वो कहती है कि मेरे खुद के पती ने इसी भूमी पर अपना शोहरत कमाया है नाम कमाया है और मेरे तीनों बेटे यही पर जनम लिया है उन्होंने अपना जो भी पढ़ाई लिखाई सब यही पर की है और मैं खुद उदव ठाकरे, बाल ठाकरे को अच्छी तरह से जानती हूँ और मेरा उनके घर पर आना जाना लगा रहता है और वो यह भी कहती है कि आखिर मैं अपने राज्य पर ऐसी उमली QE उठाऊंगी और उन्होंने आगे चलकर यह भी कहा कि जानकुमार सानू जो है वो यह नहीं कह रहे थे कि उनको मराथी भाषा से चिड़ है जानकुमार सानू को उस बात से उनको चिड़ है इस तरीके से शफाई दी है जानकुमार सानू के मम्मी रीटा सानू ने अब मैं आपको यह बता दू दोस्तो कि कई हट तक यह बात सही भी मानी जा सकती है क्योंकि अगर आपने देखा होगा अन देखा अन सीन में तो वहाँ पर जानकुमार सानु एफर्ट कर रहे थे बात करने का मराथी में और वो खुद अच्छी खासी मराथी बोल रहे थे यहां तक कि उन्होंने राहुल वैद्दे से ही यह पूछा था कि क्या ही कह सकते है तो क्या कह सकते है एक रिस्पेक्ट जो है भाषा के तरफ वो तो दिखाई दिया था पर हाला कि उनका गुसे में उन्होंने जो बोल दिया उस बात का बवाल बन गया और अब सभी ने माफी तो मांग ली है कितने हद तक जानकुमार सानु के मम्मी की बात सही है क्या लगत है आपको आप बताएए हमें in the comments below. We are waiting to hear you, this is Shulka Chawan and you are watching Movies and Da.